हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Gyan Ruchi में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त अंजू और हम लोग आज एक साथ मिलकर बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे। आज मेरी सिस्टर का बर्थडे है, तो, तो आप सब लोग हमारी वीडियो पे बने रहिएगा और हमारा पूरा vlog देखिएगा फ्रेंड्स। और देखिए, मैंने ब्लैक कलर की साड़ी पहनी है, तो ये साड़ी आपको कैसी लग रही है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, मैंने ब्लैक कलर की साड़ी पहनी है, तो ये साड़ी आपको कैसी लग रही है आप मुझे कमेंट जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए हमारे साथ।
तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं, हम रेस्टोरेंट आए हुए हैं और ये रेस्टोरेंट हमारे घर से बहुत ज़्यादा दूरी पर नहीं है, पास में ही है। तो हम सब लोग बहुत ही जल्दी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। ये हम आपको रेस्टोरेंट के बाहर का सीन दिखा रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए अंधेरा हो गया है, रात के आठ बजे हुए हैं और ये हम लोग रेस्टोरेंट के अंदर एंट्री कर रहे हैं। आप सब लोग देखिए। तो ये देखिए चेयर टेबल सब लगी हुई हैं और जो सामने दिखाई दे रहा है आपको बैलून दिखाई दे रहे हैं, यहीं पे Birthday celebration होगा। तो हम लोग आ चुके हैं। अभी सारे लोग नहीं आए हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं, तो अभी वो लोग आ जाएंगे तभी हम बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे, क्योंकि जो लोग अभी नहीं आए हैं वे वो हमारे बहुत ख़ास हैं, वो हमारे भैया और भाभी हैं। तो भैया भाभी का वेट हो रहा है, अभी वो दोनों लोग नहीं आए हैं, थोड़ा सा लेट हो गए हैं। हमारी अभी छोटी सिस्टर भी नहीं आई है, तो उन्हीं दोनों लोगों का वेट किया जा रहा है। जैसे ही वो लोग आ जाएंगे वैसे ही केक कट जाएगा। तो ये देखिए, ये हमारे बहनोई हैं, सभी लोग आए हुए हैं। ये नंद है हमारी सिस्टर की, वो भी आ चुकी हैं। देवर भी इनके आ चुके हैं। अब हमारी भाभी भी आ गई हैं। ये हमारे बगल में जो बैठी हैं ये हमारी भाभी हैं, तो ये आ गई हैं। इन्हीं का वेट हो रहा था। इनके आने के बाद अब केक कटेगा। ये देखिए सारे बच्चे बैठे हैं, आपस में मस्ती कर रहे हैं। और फ्रेंड्स ये जो मर्जेंटा कलर की साड़ी में है ये हमारी सिस्टर है और इसी का बर्थडे है, तो हम लोग इसी के बर्थडे में आए हुए हैं। और ये देखिए बच्चों की गपशप हो रही है। ये मेरी छोटी बहन है, ये जो बैठी है बगल में, ये जो देख रही है आपको, तो ये मेरी सबसे छोटी सिस्टर है, ये भाभी हैं और वो भी मेरी सिस्टर है। हम लोग चार बहनें हैं, अभी एक सिस्टर हमारी नहीं है यहाँ पर, तो अभी हम आपको उससे भी मिलाएंगे। ये देखिए सभी लोग आ चुके हैं, सब लोग रेडी हैं, केक भी आ गया है।
केक आ चुका है और केक कटने की तैयारी की जा रही है। मम्मी हमारी नहीं आई हैं। मम्मी का थोड़ा स्वास्थ्य सही नहीं था तो इसी वजह से मम्मी घर पे हैं और सभी लोग आ गए हैं। केक कट चुका है और ये अपने हस्बैंड को माला पहना रही हैं तो ये पहनने से मना कर रहे थे। ये बोल रहे थे कि बर्थडे तुम्हारा है, मैं माला क्यों पहनूं? लेकिन सब लोगों ने कहा तो इन्होंने पहन लिया है और अब ये केक कटने जा रहा है। अब ये केक कट गया है फ्रेंड्स, आप सब लोग देखिए, एंजॉय करिए हमारे साथ। सब लोगों से ऐसे तो मिलना होता नहीं है फ्रेंड्स, कुछ कार्यक्रम होता है, बर्थडे पार्टी होती है या कुछ छोटा मोटा फंक्शन होता है, शादी की एनिवर्सरी होती है, तभी हम सब लोग एक साथ इकट्ठे होते हैं, एक साथ मिलते हैं। और जब हम सब लोग मिलते हैं तो हम लोग बहुत मस्ती करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। पूरी फैमिली मिलके हम लोग खूब इंजॉय करते हैं। तो छोटा सा बर्थडे है, सेलिब्रेट कर लिया गया है, सब बच्चे खुश हो गए हैं, हम लोग भी खुश हैं, छोटे बड़े सभी खुश हो जाते हैं। तो ऐसे ही फैमिली में छोटे छोटे प्रोग्राम होते रहते हैं तो अच्छा लगता है। सब लोगों को एक साथ इकट्ठे होने का मौका मिल जाता है, क्योंकि ऐसे हम सब लोग एक साथ इकट्ठे नहीं हो पाते हैं। या तो हमारे यहाँ त्यौहार कोई आता है, रक्षाबंधन, भैया दूज है, इस तरह का कोई त्यौहार अगर पड़ता है तब हम सब बहनें इकट्ठे होती हैं, और नहीं तो किसी फंक्शन में इकट्ठे होते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। ऐसे हम लोग बहुत कम मिल पाते हैं।
ये मेरी स्वीट सी भाभी हैं जो देखिए केक खिला रही हैं, बहन को मेरी केक खिला रही हैं। वो देखो मेरी छोटी सिस्टर उधर भी खड़ी है, अभी हम आपको उससे मिलाएंगे। तो मैंने गिफ्ट भी दे दिया है, छोटा सा गिफ्ट है फ्रेंड्स, बहुत बड़ा गिफ्ट नहीं लाई थी मैं, छोटा सा ही गिफ्ट है। अभी हम आपको गिफ्ट भी दिखाएंगे कि मैंने अपनी बहन को क्या दिया है। आप लोग मेरे साथ यूं ही बने रहिएगा, देखते रहिएगा। केक कट होने के बाद फ्रेंड्स सभी ने खूब फ़ोटो खिंचवाई हैं। देखिए सब लोग फ़ोटो की पोज दे रहे हैं, फ़ोटो खिंचा रहे हैं। सब लोगों ने बहुत मस्ती की है। तो केक कट गया है, सभी लोगों ने केक खिला दिया है, लेकिन मेरा बाबू अभी रह गया था। तो मेरा बाबू आया है मौसी को केक खिलाने और वो मौसी को केक खिला रहा है, मौसी बाबू को केक खिला रही हैं। भैया भाभी की ये नई जोड़ी है, ये भी फ़ोटो शूट करा रही है और हम सब बहनें फ़ोटो शूट करा रहे हैं। ये मेरी छोटी सिस्टर है जो दुपट्टा सही कर रही है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको अपनी तीनों सिस्टरों से मिलवा दिया है। यही मेरी फैमिली है। अब हम सब लोग मिलकर एक साथ फैमिली फ़ोटो शूट कराएंगे। तो ये देखिए हम सब लोग फ़ोटो शूट करा रहे हैं। हम सब लोग जहाँ भी इकट्ठे होते हैं तो वहाँ पे हम लोग फ़ोटो ज़रूर खिंचाते हैं, फुल एंजॉय करते हैं। बड़े बच्चे सभी खूब खुश होके हम लोग पार्टी को एंजॉय करते हैं। तो ये सभी लोग केक खा रहे हैं। और ये देखिए मेरी सिस्टर क्या कर रही है, जो मैंने गिफ्ट दिया था वो तो यहीं खोलने लगी है। तो चलिए आप लोग भी देखिए कि मैंने अपनी बहन को क्या दिया है गिफ्ट में और मेरा गिफ्ट मेरी सिस्टर को कैसा लगा, उसको पसंद आया है या नहीं आया है, आप सब लोग देखिए।
तो ये मेरी सिस्टर ने ओपन तो कर दिया है और अब वो उसको देख रही है कि दीदी ने उसको क्या दिया है, कौन सा कलर दिया है। तो ये सब कुछ डिज़ाइन, कलर, फैब्रिक वो सब कुछ चेक कर रही है और चेक करने के बाद वो बताएगी कि हाँ उसको पसंद है या नहीं पसंद है। तो उसने कह दिया कि उसको पसंद है और उसको पसंद है, ये देख के मुझे भी बड़ी खुशी हुई है कि चलिए जो मैंने दिया है वो उसको पसंद आया है। तो फ्रेंड्स, मैंने ये कुर्ती और लेगी अपने सिस्टर को दिया है जो कि उसको बहुत पसंद आई है। और ये देखो सारे बच्चे मस्ती कर रहे हैं, मेरी सिस्टर फ़ोटो खिंचा रही है। और ये देखो मेरी बेटी सिस्टर के साथ, मौसी के साथ बैठी हुई है और ये दोनों बातें कर रही हैं आपस में, फ़ोटो भी खिंचवा रही हैं। और इधर हमारा डिनर स्टार्ट हो चुका है, सब लोग डिनर करने जा रहे हैं क्योंकि डिनर का टाइम भी हो चुका है। फ्रेंड्स, ये दस बज चुके हैं, करीब दस बज रहा है। तो केक कटते कटते टाइम हो गया है, दस बज गया है, डिनर का टाइम हो चुका है। तो सभी लोग डिनर करने जा रहे हैं, सबको भूख भी लगी है, तो अब सब लोग डिनर करेंगे। सब लोग डिनर कर रहे हैं, सबका डिनर हो चुका है फ्रेंड्स। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको रेस्टोरेंट का पूरा मुआयना करा दूं और आपको पूरा रेस्टोरेंट घुमा दूं। तो चलिए आप सब लोग हमारे साथ देखिए, हम आपको पूरा रेस्टोरेंट दिखा रहे हैं। ये देखिए सब लोग बैठे हुए हैं, चारों तरफ टेबल चेयर लगा हुआ है। काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट है, यहाँ पे सुविधाएं भी बहुत अच्छी दी गई हैं। तो सारे बच्चे मस्ती कर रहे हैं, जगह जगह पर सभी अपनी अपनी पोज ले रहे हैं, सभी फोटो खिंचवा रहे हैं। ये देखिए सभी फोटो शूट करा रहे हैं, हम भी फोटो शूट करा रहे हैं। ये मे ये मेरा बाबू है, पर्स के साथ खेल रहा है। और अब हम सभी लोग बाहर आ गए हैं।
पार्टी ख़त्म हो चुकी है तो हम सब लोग बाहर आए हुए हैं और आप देख सकते हैं कि पूरी मार्केट बंद हो गई है, पूरा सन्नाटा हो चुका है। रात के करीब बज रहे हैं ग्यारह ग्यारह साढ़े ग्यारह का टाइम है। हम सब लोग बाहर निकल आए हैं और सब लोग अपनी अपनी गाड़ी के पास खड़े हैं और अपने अपने घर जाने की तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड्स।